So guys, आज हम बात करने वाले हैं Infosys लिमिटेड के बारे में। Infosys लिमिटेड में अगर देखा जाए तो 24 जुलाई के दिन यहाँ पर एक बड़ा धमाका हो सकता है। और साथ ही अगर बात करें तो स्टॉक में यहाँ पर लगभग 10 मिलियन तक का इन्वेस्टमेंट है। 10 मिलियन यहाँ नहीं, यहाँ पर इंडियन रुपीज़ में नहीं बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर डॉलर्स में हम बात कर रहे हैं। 10 मिलियन डॉलर तक का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कंपनी ने किया है और किस चीज़ में किया है वो भी हम डिस्कस करेंगे। और 24 जुलाई को क्या होगा वो भी हम देखेंगे। और यहाँ पर कई अटकलें लगाई जा रही हैं और कई लोगों से आपने सुना भी होगा, कई लोगों ने वीडियो भी अपलोड किए हुए हैं कि Infosys डिविडेंड दे सकता है। बट गाइस यहाँ पर एक चीज़ अगर कहें तो डिविडेंड की यहाँ पर कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट इनकी ओर से नहीं की गई है। और Infosys लिमिटेड में कल कुछ लेवल्स हैं, उन्हें भी डिस्कस करने वाले हैं हम इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो गाइस चलते हैं Infosys लिमिटेड के ऊपर। सो गाइस फाइनली हम आ गए हैं Infosys लिमिटेड के ऊपर। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो आज कारोबार स्टॉक ने क्या किया है तो कहीं ना कहीं आज शेयर में एक गिरावट नज़र आई है। लगभग देखा जाए तो तीन रुपये पचहत्तर पैसे तक की गिरावट नज़र आई है। ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी सिक्स परसेंट के हिसाब से चौदह सौ उनसठ रुपये पचास पैसे के आसपास स्टॉक ने यहाँ पर क्लोजिंग भी दी है। और गाइस स्टॉक बढ़िया है यहाँ पर डिविडेंड के मामले में देखो या बोनस के मामले में। और देखा जाए तो 6.13 लाख करोड़ का मार्केट कैप वाला ये शेयर है और डिविडेंड देता है 2.12% के आसपास का। यहाँ पर देखा जाए तो उम्मीद की जाती है कि हर साल डिविडेंड दे और ऐसा भी होता भी है। और ओपन हुआ था ये शेयर चौदह सौ पैंसठ पे आज और तगड़े हाई भी लगाए थे इस शेयर ने चौदह सौ बयासी रुपये का। और वही अगर देखा जाए तो उम्मीदें लगाई जा रही है कि ये अपने 52 वीक्स के हाई को टच करे और इसका लो तेरह सौ उनसठ रुपये का है। और कई लोगों ने यहाँ पर तगड़े प्रॉफिट्स भी कमाए हैं इस शेयर में और निचले प्राइस पे ख़रीद के। तो गाइस आगे क्या होगा वो हम देखने वाले हैं, क्या न्यूज़ है, क्या इन्वेस्टमेंट है, क्या लेवल्स है, वो भी हम देखेंगे। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो Infosys में एक न्यूज़ निकल कर यहाँ पर सामने आ रही है। The I T, the IT firm will invest ten million dollar in the house fund, house fund 3 LP, a venture capital fund based out the US. The investment is expected to be complete by June 13 this year. This is a minority, minority holding and is not exceeding 20% of fund size. तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये जो टेन मिलियन डॉलर का जो इन्वेस्टमेंट है द हाउस फंड थ्री करके यहाँ पर एक यूएस बेस्ड कंपनी है, तो उसमें इन्वेस्टमेंट होने जा रहा है। और यहाँ पर आज अगर देखा जाए तो जून थर्टीन तक ये इन्वेस्टमेंट पूरी हो सकती है। और अब बिल्कुल वही अगर देखें तो जो माइनॉरिटी है, जो ट्वेंटी परसेंट होल्डिंग है, तो फंड साइज़ के हिसाब से ये माइनॉरिटी इसमें बन सकती है। तो ये यहाँ पर न्यूज़ आ रही है, तो बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव न्यूज़ तो है। और यही नहीं, काफ़ी लोग भी पॉजिटिव हैं यहाँ पर इन्फोसिस को लेकर। लगभग 91% जो लोग हैं गाइस यहाँ पर बाई करने के लिए कह रहे हैं। इन्फोसिस में बाइंग के लिए कहा जा रहा है 91% लोगों की ओर से, और 9% लोग जो हैं यहाँ पर सेल करने के लिए कह रहे हैं इन्फोसिस में। तो पॉजिटिव आंकड़े तो है, बट लेवल्स को समझना इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर लेवल को समझना इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर पॉजिटिव आपको कैसे रहना है और नेगेटिव यहाँ पर कैसे आप हो सकते हो, वो यहाँ पर इन दो पहलुओं पर हमें नज़र डालनी चाहिए। तो गैस यहाँ पर अगर देखें तो एक इंपॉर्टेंट लेवल पे इन्फोसिस अपसाइड डाउन मोमेंटम कर रहा है। यहाँ पर सपोर्ट, सपोर्ट है, फिर सपोर्ट है, तो इसी लेवल पे सपोर्ट लेके ये ऊपर की ओर मोमेंटम इसके हो रहे हैं। यहाँ पर सपोर्ट लेके आप देख सकते हो, तो यहाँ पर भी सपोर्ट अगर लेता है तो हो सकता है एक हल्की सी बढ़त आ जाए, बट अगर ब्रेकआउट मिलता है, सॉरी गाइस ब्रेकडाउन अगर देता है शेयर, तो one thousand four hundred and forty three rupees तक ये सपोर्ट ले सकता है। क्यों ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, अगर यहाँ पर ब्रेकडाउन मिलता है तो आप बिल्कुल ऑटोमेटिकली इसमें नेगेटिव हो सकते हो। आ, क्योंकि अगर देखोगे तो कहीं ना कहीं ये जो गैप अप हुआ है ना गाइस, ये जो गैप अप हुआ है उससे फील करने के लिए इन्फोसिस नीचे की ओर आ सकता है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा संभल कर रहना है, थोड़ा सा संभल कर आपको रहना है। और इस लेवल पे अगर ये सपोर्ट ले लेता है तो काफ़ी बड़ा मोमेंटम शिफ्ट हो सकता है ऊपर की ओर का। तो इन्फोसिस में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और हम वेट कर रहे हैं यहाँ पर ब्रेकआउट का। जो लोग यहाँ पर कंफर्मेशन के साथ ख़रीदना चाहते हैं, इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अगर स्टॉक ने इस लेवल को ब्रेक कर दिया तो सत्रह सौ रुपये क्या, सत्रह सौ पचास रुपये, अठारह सौ के आसपास शेयर जा सकता है इजी तरीके से अगर ब्रेक करता है तो। और अगर रिजेक्शन मिलता है फिर से यहाँ पर तो काफ़ी बड़ी गिरावट भी आ सकती है, बट ऐसा नहीं हो सकता, ब्रेकआउट इसमें मिल सकता है। वही बढ़ते हैं आगे। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 24 जुलाई के दिन क्या हो सकता है, तो यहाँ पर 24 जुलाई को इसके क्वार्टरली जो रिजल्ट्स हैं वो अनाउंस होने वाले हैं। 24 जुलाई 2022 को जो क्वार्टर्स के इसके रिजल्ट्स हैं वो यहाँ पर अनाउंस होने वाले हैं। और यहाँ पर इसी से पता चल जाता है कि कोई भी डिविडेंड वाली बात यहाँ पर नहीं है, कोई भी डिविडेंड यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। कंपनी ने क्लियर यहाँ पर आप देख सकते हो, जब भी इन्हें डिविडेंड देना होता है बिल्कुल वो कहते हैं फाइनल डिविडेंड भी मिलता है और यहाँ पर क्लियरली कहा आता है, देख सकते हो, बट यहाँ पर अभी कोई भी डिविडेंड नहीं मिलेगा। तो काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं गाइस, और एक इंपॉर्टेंट चीज़ रह गई है वो देख लेते हैं। सो सॉरी गाइस, यहाँ पर हम बोल रहे थे कि लगभग 96 लाख के आसपास की डिलीवरीज उठाई गई है, यानी यहाँ पर सेल भी किया गया है शेयर को और यहाँ पर स्टॉक को ख़रीदा भी गया है। और कल क्या हो सकता है, ब्रेकडाउन आता है तो हैवी सेलिंग स्टॉक में देखने को मिल सकती है। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.